मैं कौन हूँ? Who am I? मी कोण आहे? ये सवाल दुनिया का सबसे पुराना सवाल है। जब से इंसान ने सोचने समझने की शुरुआत की है, चिंतन, दर्शन, अध्यात्म को अपनाया है, तब से वो इस सवाल का जवाब खोज रहा है, लेकिन उसे इसका जवाब नहीं मिलता। हर पीढ़ी का चिंतक और दार्शनिक यहीं से अपने चिंतन का आरंभ करता है, लेकिन आज तक कोई भी इसका एब्सोल्यूट जवाब नहीं खोज पाया। आखिर क्यों? क्या इसका कोई जवाब है भी, या सभी लोग बस हवा में तीर चलाते रहते हैं? फ्रांस के महान दार्शनिक ज्याँ-पॉल सार्त्र की लिखी कुछ बातों को आधार बनाकर और उदाहरण के तौर पर इस तस्वीर का इस्तेमाल कर आइए हम पता करने की कोशिश करते हैं कि इस सबसे पुराने सवाल का जवाब क्या कभी मिल सकेगा। आइए पूरे कॉन्सेप्ट को एक बेहद सरल तरीके से सरल भाषा में समझते हैं। हमारा अस्तित्व दो भागों से बनता है, एक ये जो दिख रहा है यानी शरीर, दूसरे वो जो दिख नहीं रहा यानी चेतना। जो बाहर है वो हमारा भौतिक अस्तित्व है, शारीरिक आकार है। आंख, कान, नाक, ऊंचाई, मोटापा, दुबलापन, रंग, ये सब हमारे अस्तित्व को एक रूप, एक आकार देते हैं। सार्त्र ने इसे कहा है फैक्टिसिटी। ऊंचाई, मोटाई, रंग, उम्र, जेंडर, ये सब फैक्ट्स हैं, इसलिए इस श्रेणी का नाम है फैक्टिसिटी। फैक्ट से भी हमारा होना बनता है, इसीलिए फैक्टिसिटी महत्वपूर्ण मुद्दा है। दूसरा, चेतना। अंदर कहाँ रहती है हमें नहीं पता, लेकिन हम मान के चलते हैं कि यहीं कहीं रहती है। सार्त्र ने इसे कहा है ट्रांसेंडेंस। जो मूर्त है, फैक्ट है, वो कहलाएगा फैक्टिसिटी। जो अमूर्त है, अदृश्य है, लेकिन उसके बाद भी हमें जिसकी उपस्थिति का एहसास लगातार होता रहता है, वो कहलाता है ट्रांसेंडेंस। हमारा पूरा अस्तित्व इन्हीं दोनों चीज़ों को मिलाकर बनता है। अब ये दोनों चीज़ें जानने के बाद एक बार हम फिर अपने आप से वही सवाल पूछते हैं कि मैं कौन हूँ। तो बताइए किसका जवाब सही होगा, फैक्टिसिटी का जवाब या ट्रांसेंडेंस का जवाब? चलिए एक ट्राई मारते हैं। मेरा नाम है geet chaturvedi, मैं कविताएं लिखता हूं और philosophy पढ़ता हूं। मुझे रात को जागना और दिन में सोना पसंद है और मैं बहुत कूल टाइप का बंदा हूं।
ये सारे फैक्ट्स हैं, सच्चे फैक्ट्स हैं, लेकिन इनसे क्या मेरा होना, who am I, define या डिसाइड हो जाता है? नहीं, कोई जवाब नहीं मिलता। मैं कौन हूँ? geet chaturvedi हूँ, लेकिन ये तो बस एक नाम है। एक एफिडेविट डाल के मैं अपना नाम बदल सकता हूँ, अपना हुलिया बदल सकता हूँ, अपनी आदतें बदल सकता हूँ। इस तरह देखें तो फैक्टिसिटी के माध्यम से हम कभी नहीं जान सकते कि मैं कौन हूँ। अब दूसरी तरफ देखा जाए, एक चेतना अंदर है जो ये सारी बातें नैरेट कर रही है, आपको बता रही है। तो अपनी फैक्टिसिटी के अलावा मैं तो वो चेतना भी हूँ। मेरी चेतना, बुद्धि, समझ, संवेदना, अनुभूति, विचार, सोच, चिंतन, स्वभाव, इन्हीं सबसे तय होगा कि मैं क्या हूँ। इन्हीं के आधार पर मेरे भीतर की चेतना ये सारी बातें नैरेट कर रही है। वो नैरेटर अलग नहीं है, वो भी पार्ट ऑफ मी है। जब हम इस पार्ट ऑफ मी पे ध्यान देने लगते हैं तो ये भी एक फैक्ट बन जाता है। खुद को आप खुद की तरह डिफाइन नहीं कर सकते। जैसे ही आप डिफाइन करेंगे उसे एक ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट कर देंगे, उससे आपका एक हिस्सा नैरेटर बन जाएगा और दूसरा हिस्सा ऑब्जेक्ट बन जाएगा। इसको हम थर्ड पर्सन में ऐसे कहते हैं, ये geet chaturvedi है और ये कविताएं लिखता है और ये बहुत कूल बंदा है। देखिए, हमने इसे डिफाइन करने की कोशिश कर ली, लेकिन आपने एक बात नोट की, इसको डिफाइन किया जा रहा है और ये डिफाइन कर रहा है, तो इसको कौन डिफाइन करेगा? इसको डिफाइन करने के लिए फिर आप इसे उठा के उधर ले जाएंगे, नए तरीके से डिफाइन करेंगे, लेकिन ये वाला geet chaturvedi फिर से छूट जाएगा अनडिफाइंड। हम जितनी बार कोशिश करेंगे इसको उधर ले जाने की, डिफाइन करने की कोशिश करेंगे, उतनी बार हमारा एक हिस्सा यहीं पे छूट जाएगा। इस बात को इस तस्वीर से समझते हैं। देखिए ध्यान से इस तस्वीर को, तस्वीर के अंदर, तस्वीर के अंदर, तस्वीर के अंदर, तस्वीर के अंदर तस्वीर ही तस्वीर है। और ये सिलसिला लगातार चलता चला जा रहा है। पहला वाला नैरेटर है तो दूसरा वाला ऑब्जेक्ट है, दूसरा नैरेटर है तो तीसरा ऑब्जेक्ट है। फॉर एग्जाम्पल, सब जब खुद नैरेटर बन जाते हैं तो अपने से आगे वाले को डिफाइन करने लगते हैं और ये एक अनंत सिलसिला चलता जाएगा। लेकिन जो नंबर वन है तस्वीर में आप देखिए, वो हमेशा अनडिफाइंड रह जाएगा, क्योंकि उसके अस्तित्व को, उसके ट्रांसेंडेंस को आप शब्दों में, लकीरों में, छवियों में कह ही नहीं सकते, पकड़ ही नहीं सकते। जैसे ही कहेंगे एक नई इमेज बन जाएगी। आप उसे डिफाइन तो करेंगे लेकिन पुरानी वाली इमेज तब भी छूटी हुई रहेगी।
इस तरह खुद को परिभाषित करने की कोशिश अनंत काल तक चलती रहेगी, लेकिन उसके बाद भी हम खुद को परिभाषित नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो मेन नैरेटर है वो हमेशा अपरिभाषित ही छूटा रहेगा। फोटो को देखिए, ध्यान से देखिए, जो चौथा है वो तीसरे की परछाई है, जो तीसरा है वो दूसरे की परछाई है, जो दूसरा है वो पहले की परछाई है। तो ये जो पहला है वो किसकी परछाई है? यहीं पे आके सारी बात अटक जाती है, ठीक यहीं पर आकर उत्तर मिलना बंद हो जाता है। इस तस्वीर में जो इफेक्ट है इसे कहते हैं ड्रॉस्टी इफेक्ट, यानी तस्वीर के अंदर एक और तस्वीर, उसके अंदर एक और तस्वीर, उसके अंदर एक और तस्वीर, और सब एक जैसी तस्वीरें। ऐसा लगता है कि एक की अनुकृति दूसरी है, दूसरे की अनुकृति तीसरी है। ठीक उसी तरह हमारे अस्तित्व में भी एक ड्रॉस्टी इफेक्ट होता है। एक मैं हूं, उसके अंदर एक और मैं हूं, उसके अंदर एक और मैं हूं। तो ये मैं के होने का सिलसिला कभी समाप्त नहीं होता। फिर असली जवाब कहां से मिलेगा? यही कारण है कि मनुष्यता के इतिहास में, philosophy के इतिहास में आज तक इस बात का कोई जवाब नहीं मिल पाया कि मैं कौन हूं, और कभी मिल भी नहीं पाएगा। हजारों बरसों से ऋषि, मुनि, चिंतक, दार्शनिक ये सब लोग प्रयास कर रहे हैं, आगे भी प्रयास करते रहेंगे। ऐसे में क्या होगा, हम अपने एक हिस्से को परिभाषित करने में तो कामयाबी पा लेंगे, लेकिन समग्रता में खुद को परिभाषित करने में नाकाम रहेंगे। मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, philosophy में इसका जवाब कभी नहीं मिल पाएगा। जैसे डॉग अपनी पूंछ पकड़ने के लिए गोल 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 घूमता है लेकिन पकड़ नहीं पाता, उसी तरह इसका जवाब पाने के लिए हम भी एक निरर्थक प्रयास करेंगे, करते रहेंगे, मिलेगा कुछ नहीं, लेकिन वो प्रयास मनोरंजक हो सकता है। तो इस चक्कर में हम क्या करते हैं, आप ध्यान से देखिए कभी भी, इस चक्कर में हम ये करते हैं कि इतनी सारी तस्वीरों में से किसी एक को अपनी रियल तस्वीर मानने लग जाते हैं। हम कहते हैं कि हमारा रियल सेल्फ यही है। यही पैदा होता है बैड फेथ। सार्त्र का एक बहुत प्रसिद्ध सिद्धांत है bad faith, being and nothingness में उन्होंने इस पर अच्छी खासी बातचीत की है। बैड फेथ यानी खुद को धोखा देना। शुरू किया था हमने मैं कौन हूं का उत्तर जानने से, और अंत में एक ऐसी जगह पहुंच जाते हैं जहां हम खुद को धोखा देने लग जाएं। तो अपने आप में कितनी खतरनाक बात है ये।
लेकिन बैड फेथ से संसार का कोई व्यक्ति कभी बच नहीं सकता। क्या होता है बैड फेथ? विस्तृत किंतु सरल तरीके से मैं समझाऊंगा अपने अगले एपिसोड में। जब मैंने सार्त्र पर पहली बार एपिसोड बनाया था, तब उसमें संक्षेप में बैड फेथ का उल्लेख किया था। तो इंतज़ार कीजिए अगले एपिसोड का। तब तक ये बताइए कि आज की प्रस्तुति आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो आप नीचे ज्वाइन का बटन दबाकर मुझे सपोर्ट कर सकते हैं या buy me a coffee dot com पर जाकर मेरे नाम से डोनेट कर सकते हैं। जो भी करना चाहें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑप्शंस उपलब्ध हैं, चुन लीजिएगा, अपने दिल की बात सुन लीजिएगा। मिलूंगा अगले एपिसोड में एक और गहरी philosophy के साथ। तब तक आमो।